लोकसवा चुनाबों के बाद धनीराम शाउंडिल ने सोलन के स्ट्रॉंग रूम का दोरा किया और सुरक्षा वेवस्ता का जायजा भी लिया है। अधिक जानकारी देते हुए शुरक्षा वेवस्ता का जायजा लेने के बाद धनीराम शाउंडिल ने कहा कि सोलन में जिला परशाशन इबियम मशीनों की शुरक्षा के लिए फुक्ता इंतजाम किये हैं। उन्होंने इस मौके पर एगजिट पॉल पर टिपनी करते हुए कहा कि जो नतीजे एगजिट पॉल में दिखाये जा रहे हैं। शायद दो तीन माह पुराना है। उन्होंने कहा कि ये नतीजे तथ्यों से कोशों दूर हैं। ये नतीजे केबल जनता को ब्रमित करने के लिए हैं। और ये कोई माइने नहीं रखते हैं। मेरा अपना मानना है कि ये पेड़ सौट ऑफ एक्सरसाइज हैं। जो लोगों को भरमित करने के लिए जो इनका आम मेथर्टोलोजी भी है और इनकश्चत तरीका भी है। पांच सालों में भी किया इनोंने तो अब भी एही करना हैं। तो मेरा मानना है कि ये बिलकुल नि जिल्या कॉंग्रेस कमेटी मंडी के अन्द्युश्ची दीपकशर्मा ने कहा कि राजीब गांधी आधूनिक भारत के जनक माने जाते हैं। दीपकशर्मा ने कहा कि ये कहना गलत नहीं होगा कि आज जिस भारत में हम सांस ले रहे हैं। जिस आधूनिक भारत का लोहा अज पूरी दुनिया मान रही है जिस भारत पर अज पूरी दुनिया की निजरें इनायत हैं जिसे कल का विश्व शक्ती माना जाता है और कहा जाता है कि एक वार फिर भारत पूरे विश्व को एक नई राह दिखाएगा ये राजीब गांदी जी की ही देन है दिपक शर्मा ने कहा कि राजीब गांदी जी ने ही कभी भारत को मस्बूत मैफूज और तरक्की की रा पर रफ्तार से दोडाता मुल्क बनाने का सपना दिखा था तरक्की पसंद राजीब ने ही कभी भारत को वक्त के साथ कदम से कदम मिला कर चलना सिखा जिस कंप्यूटर, आईटी और टेलीफोन जैसे कई अन्निक शेत्रों में आज हम पूरी दुनिया को टक्कर देने का दम भर रहे हैं तो वे राजीब गांधी की ही देन है भारत के जिन नोजवानों पर आज पूरी दुनिया की नजर है उसकी ताकत को राजीब ने बहुत पहले ही भांप लिया था यही बज़ा है कि एक दूरदर्शी नेता की तरह राजीब गांधी ने देश की तरकी के लिए बिग्यान और युवा को एक साथ आगे बढ़ने की कोशिश की थी राजीब गांधी 1984 से 1989 तक देश के परधान मंत्री रहे इस दोरान उन्होंने देश में कई एतिहासिक और परिवर्तन बाले कदम उठाए पंचायती राज बिवस्ता को मजबूत करने दूर संचार कंप्यूटर में करांती और युबाओं को 18 साल में मतदिकार की राजीब गांधी ने शुरुआत की धिपक शर्मा ने कहा कि यही कारण है कि आज भारत देश के अग्रेणी पंक्ती में खड़ा नजर आ रहा है राजीब गांधी ने परधान मंत्री बनते ही 1984 में माइक्रो कंप्यूटर्स पोलिसी की नीम रखी इसके तहत प्राइवेट सेक्टर क की कमपनियों को 32 बीट कंप्यूटर्स बनाने का अधिकार मिला राजीब गांधी ने कुछ सेक्टर्स में सरकारे नियंतरन को खतम करने की कोशिश भी की यह सब 1991 में बड़े पैमाने पर नियंतरन और लाइसेंस राज के खात्मे की शुरुआत थी जिला कॉंग्रेस कमेट मंडी के अधियक्ष दीपक शर्मा ने कहा कि राजीब गांधी ने इंकम और कॉर्पोरेट टेक्स खटाया लाइसेंस सिस्टम सरल किया और कंप्यूटर ड्रैग और टेक्स्टायल जैसे क्षेतरों से सरकारी नियंतरन खतम किया साथ ही कस्टम ड्यूटी भी खटाई और न राजीब गांधी की नेशनल और इंटरनेशनल इमेज के लोग कदरदान रहे। राजीब गांधी के पावर टू दा पीपल आइडिया को उन्होंने पंचायती राज विवस्ता को लागू करवाने की दिशा में कदम बढ़ा कर लागू किया। रास्तविक्ता में सबके सामने आया। सत्ता के पिकेंद्री करण के अलाबार राजीब ने सरकारी करमचारियों के लिए 1989 में पांच दिन काम का प्रापधान भी लागू किया। ग्रामीन बच्चों के लिए प्रसित नवोदे बिद्यालियों के शुबारंब का श्रे भी राजीब गांधी को जाता है। इमान के लिए युबा शक्ति का दोहन चरूरी है एबियम मशीनों को चुनाबों में शामिल करने स्मित कई बड़े चुनाब सुधार की गए 21 मई 1991 को भारत के नई सदी की सोच का सपना लिए कौंग्रेस के पूरप्रधान मंतरी रजीब कांधी हमेशा हमेशा के लिए खामोश हो गए लेकिन तब तक नई सोच के इस नोजवान नेता ने भारत को प्रग्दी का रात दिखा दिया था जिसे आज के भारत में हम बखु भी महसूस कर सकते हैं जिला कौंग्रेस कमेटी मंडी पदाधिकारी ज्यान कुमारी कॉंडल चंपा शर्मा रवी राणा गोपाल शर्मा सुनिल शर्मा संजे शर्मा उपेंदर शर्मा लाप सिंग लेक राम आदी कौंग्रेस कारिकरता उपस्तित रहे